आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए बहुत ही आसान तरीके की नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप देखते ही बनाने के लिए उठ पड़ेंगे। तो चलिए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है तीन पीस उबला हुआ आलू। आप देख सकते हैं आलू को हमने यहाँ पे छील लिया है। आलू की क्वांटिटी आप अपने फैमिली के हिसाब से कर सकते हैं। तो इसे हमें हाथों से तोड़ लेना है, बहुत बारीक नहीं करना है, बस मोटे-मोटे में ही तोड़ लेना है। तो चलिए यहाँ पे हमने तोड़ के रख लिया है। इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको 10 या 15 मिनट की टाइम लग सकती है। तो इसे हमें हल्का सा मेसर से हल्का हल्का मैश कर लेना है, ऐसा नहीं कि बहुत बारीक कर लेना है। तो चलिए इसमें हमें डाल देना है बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज डालना ऑप्शनल है, इसलिए डाल रहे हैं। थोड़ी सी डालेंगे हम हरी मिर्ची और साथ में ही डालेंगे कटी हुई हरी धनिया, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर कटी धनिया नहीं है तो इसमें आप कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा डालेंगे जीरा और यहीं पे दो तीन कली हम लहसुन को इस तरह से क्रेश कर देते हैं। लहसुन का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, इसीलिए डाल रहे हैं। अगर आप नहीं खाते हैं तो लहसुन को स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए इसमें डाल लेते हैं कुछ मसाले। तो मसाला में हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ी सी डालेंगे कस्तूरी मेथी, साथ में ही डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, बहुत थोड़ा सा ही डालना है, भुना हुआ जीरा एक चम्मच, आधा चम्मच धनिया पाउडर। साथ में सभी को अच्छे से हम मैश कर देंगे हाथों से। आप देख सकते हैं बहुत ही झटपट बनने वाली ये नाश्ता है, आपको कोई झंझट नहीं है, बस उबला हुआ आलू रहना चाहिए और पाँच मिनट में इस नाश्ते को आप बना के फैमिली में खिला सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिया है एक बॉल, बॉल में डालेंगे हम दो चम्मच मैदा। आप चाहे तो चावल के आटे से भी बना सकते हैं। थोड़ा सा डालेंगे कस्तूरी मेथी और साथ में डालेंगे सफ़ेद तिल, बहुत ही अच्छा लगता है और हेल्दी भी है। थोड़ा सा नमक डाल के हम अच्छे से इसका एक मोटा सा बेटर बनाएंगे। इस बेटर को बहुत ज़्यादा पतला हमें नहीं रखना है, जैसे हम लोग बेसन बनाते हैं टिक्की के लिए, बिल्कुल वैसे ही रखना है। तो इसे हमें अच्छे से फेंट लेना है ताकि इसमें गुठलियाँ न रहें। तो चलिए फेंट के हमें इसे साइड रख देना है। अब हमें क्या करना है, स्टफिंग लेना है। तो स्टफिंग हमें कितना लेना है, हम लेंगे टिक्की के बराबर। जैसे हम लोग आलू चाप खाते हैं मार्केट में, ऐसे ही मोटा में ही टिक्की लेकर इस तरह से हाथों से प्रेस कर देंगे। आप देखिए बहुत पतला नहीं रखना है, थोड़ा सा मोटा रखेंगे ना तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए मैं आपको एक पीस और बना के यहाँ पे दिखा देती हूँ।
इस तरह से आप बनाएंगे तो आपका नाश्ता फैमिली में सभी को पसंद आएगी। सुबह के टाइम या शाम के टाइम बना सकते हैं। तो चलिए बाकी का भी इसी तरह से हम बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे पाँच पीस बना के तैयार कर लिया है और साइड में तेल अच्छे से गर्म हो गया है। तो चलिए इस स्लरी में हमें इसे डीप कर लेना है आलू की टिक्की को और इस तरह से तेल में डाल देना है। याद रखें गैस का फ्लेम हाई ही रखें, मीडियम पे न डालें। और दो तीन मिनट के बाद आंच को मीडियम कर दें। तो इस तरह से इसमें जितना आएगा उतना हम डाल देंगे एक साथ में और बाकी का हम बाद में बना लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए अच्छे से इसे हमें छोड़ देना है दो तीन मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं मैं इसे अब इसे पलट देती हूँ क्योंकि हल्का हल्का इसका चेंज हो गया है कलर। तो इस तरह से आप अच्छे से पलट दें और उलटते पलटते इस नाश्ते को गोल्डन ब्राउन तक सेक लेना है, यानी कि क्रिस्पी तक। जब हम नाश्ता बनाते हैं तो क्रिस्पी होता है तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इसे हमें अब इसकी साइड पलट देना है। तो इस तरह से अगर आप नाश्ता बनाएंगे सुबह के टाइम या शाम के चाय के साथ ना, तो बहुत ही टेस्टी आएगा, लगेगा। और इस तरह से देखिए बहुत ही अच्छा कलर आ गया है और क्रिस्पी भी हो गया है। तो हमें एक छन्नी में निकाल लेना है। सफ़ेद तिल है तो ज़रूर डालें, बहुत ही सुंदर और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से आप छन्नी में निकाल के रख लें।
तो चलिए हम कर लेते हैं सर्व। तो देखिए बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है देखने में और खाने में कई गुना टेस्टी बना था। तो फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। तो चलिए इसे मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं देखने में बहुत ही टेम्पटिंग लग रही थी। इस नाश्ते को आप एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही कम चीज़ों में बन जाती है और झटपट बन जाती है। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।